दोस्तों, जैसे ही आपके phone में इंटरनेट एमबी खत्म हो जाएगी, आपके phone में तुरंत Alarm बजने लगेगा, जिसके मदद से आप जान पाओगे कि अब आपके phone में इंटरनेट एमबी खत्म हो चुका है, अब इंटरनेट एमबी नहीं बचा। जी हाँ, अक्सर क्या होता है कि आपको वन जीबी करके डेली डाटा मिलते हैं और आप पूरे दिन भर उस डाटा को इस्तेमाल करते हो, लेकिन जैसे ही वो डाटा खत्म हो जाता है आपको कुछ भी पता नहीं होता है कि कितने बजे खत्म हुआ, कब खत्म हुआ। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को जो सेटिंग बताने वाला हूँ, जो ट्रिक बताने वाला हूँ, इस सेटिंग का इस्तेमाल करके आप बहुत ही आसान तरीके से जान पाओगे कि आपके जो phone में इंटरनेट एमबी है वो कितने बजे खत्म हुआ या फिर कब खत्म हुआ। जी हाँ, जैसे ही आपके phone में वन जीबी डाटा या फिर डेढ़ जीबी डाटा जो मिलते हैं आपको रोजाना, जैसे ही खत्म हो जाएगा ना, तुरंत आपके phone में Alarm बजने लगेगा। जी हाँ, एक सेटिंग बताऊंगा, अगर इस सेटिंग को आप करके रखोगे तो आपके phone में इंटरनेट एमबी खत्म होते ही Alarm बजने लगेगा, घंटी बजने लगेगा और आप जान सकते हो कि अब आपके phone में इंटरनेट एमबी नहीं रहा। तो दोस्तों, कैसे आपको ये सेटिंग करना है आगे के इस वीडियो में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बाजू में जो आपको बेल घंटी दिख रहा होगा उसको भी आप दबा लीजिएगा। तो दोस्तों चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये सेटिंग को आप कैसे अपने phone में कर सकते हो। तो चलिए अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों ये सेटिंग को करने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है अपने phone के अंदर। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद दोस्तों ये वाले ऐप को जो है डाउनलोड कर लेना है। इस ऐप का नाम है माई डाटा मैनेजर। जी हाँ, इसी ऐप के मदद से आप जान सकते हो कि आपकी इंटरनेट एमबी कितने बजे खत्म हो रहा है। जी हाँ, जैसे ही आपके phone में इंटरनेट एमबी पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा तुरंत Alarm बजने लगेगा। तो इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद आप अपने phone के अंदर ओपन कर लीजिएगा। जैसे आप अपने phone के अंदर ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा वाला इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो आपको Alarm सेट करने के लिए थ्री डॉट पर क्लिक करना होगा। जैसे आप थ्री डॉट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो माई Alarm. जी हाँ, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर सेट कॉस्ट्यूम Alarm, तो जैसे आप कॉस्ट्यूम Alarm पर क्लिक करोगे आपके सामने ऐसा वाला इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ समझने वाली बात है, आपको ध्यान से समझना होगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आपको अपने phone की एमबी सेट कर लेना है कि आप कितने एमबी के बाद Alarm बजाना चाहते हो अपने phone के अंदर। सपोज कि अगर आपको डेली वन जीबी करके मिलते हैं डाटा या फिर टू जीबी, डेढ़ जीबी, तो अगर आप चाहते हो कि आपके phone में जैसे ही वन जीबी डाटा खत्म हो जाए तुरंत Alarm बजने लगे, तो आप यहाँ पे हजार जीबी यानी कि हजार जीबी सेट कर लीजिए। जी हाँ, हजार जीबी का मतलब वन जीबी। अगर टू जीबी सेट करना है तो आपको दो हजार जीबी सेट कर लेना है यहाँ पे। तो दोस्तों सेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बैक चले आना है। बैक आने के बाद तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि पूरी तरीके से Alarm सेटिंग हो चुका है। जी हाँ, अब जैसे ही आपके phone में वन जीबी डाटा खत्म हो जाएगा तुरंत आपके phone में Alarm बजने लगेगा। तो इस ऐप का इस्तेमाल कर सकते हो, काफी अच्छा ऐप है। इस ऐप का डाउनलोड लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।